क्या वाकई में आपका नेट बेंकिंग सेफ है या कौन सा एफ है जो आप बीना दरे उसको इस्टेमाल कर सकते हैं सब्सक्राइब मैं यूट्यूब चैनल और फॉर नॉटिफिकेशन उन रेगूलर अपडेट आज इस वीडियो में हम लोग जाने के कि कैसे हम लोग नेट बेंकिंग को सेफ रख सकते हैं और कौनसा कौनसा एप है जो मोबाइल में हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं बिल्कुल फ्री अप कोस्ट और उसमें कोई भी खत्रा नहीं है उसके लिए आपको कुस पॉइंट का ख्याल रखना होगा अगर आप वो पॉइंट का ख्याल रखते हो तो अपका नेट बेंकिंग बिल्कुल सेफ है पहला पॉइंट हो यह कभी भी पब्लिक वाइफाइ स्टेमाल मत कीजियेगा जो भी पब्लिक वाइफाइ आजकल मोणी गर्मेन ने जो भी पब्लिक प्लेसेश में फ्री वाइफाइ दे रहा है तो हम लोग उसके थुरू कभी भी ट्रेंजेक्शन नहीं करना चाहिए सेकेंड पॉइंट जो है वह हमेशा एक टोटल सेक्यूर्टी या नेट सेक्यूर्टी वाला एंटिवाइरस रखेगा वह यूस कीजिए वह आपको आपका जो बेंकिंग हो या जो भी आपका परसनल डाता सो उसको नेट के इवन भाइरस से भी प्रोटेक करेगा तो वह एक पॉइंट है नमबर श्री पॉइंट कभी भी पाब्लिक का जो दिवाइस है वह यूस मत कीजिए जैसे कि आप साइबर केफे मिल जा रहे हो उडर जाके कभी भी ट्रैंजेक्शन मत कीजिए ठीक है वह एक पॉइंट है दुसरा जो है अफकर फ्रेंट्स या जिसका भी हो उससे ही उस मत कीजिए मैं फ्रेंज का नाम इसलिए ले रहा हूं ऐसा नहीं कि हर फ्रेंट कोई करा मोट हो या हर फ्रेंट बुरा होता है ने बहुत अच्छर्ण भी रहता है लेकिन कभी कभी क्या होता है कि हम लोग का जो पासवोर्ड है आईड है वह उंडर सेव हो जाता है से वोज जाने के बाद थोड़ा आप अंसे वी फिल कर सकते हो इसी के लिए लेटर ही मैं आपको साजेशन धे रहा हूं वो एक पॉइंट है तो यही कुस पॉइंट से जो आपको ख्याल रखना है नमबर फॉर पॉइंट जो है आप हमेशा जो आपका सिस्टेम का सॉफ्ट्रेर हो वो अप्टूडेर रखिए अगर आपको नोटिपीकेशन आ रहा है कि आपका एक निया वर्शन आप सॉफ्ट्रेर अवेलेबल है तो उसको अपडेट कीजिए आपके फाइगा के लिए हो इसको अपडेट कीजिए बहुत सेफ रहेगा आपका जितना भी जो इरर्स पिसले सिस्टेम में रहेगा वो सबको स्क्लियर हो जाते है तो वो एक पॉइंट है नेक्स जो है वो हमेसा अब रेगुलरि कुस दिनों में आप अपका जो पास्वर्ड है वो शेंच कट आएगगा फंदरा दिन के आसपास इसे महीने में डो महीने में लेकिन आप उसको सेंस कर दिजिएगा नेक्स जो है हमेज़ा वो मोबाल नोटिफिकेशन जो बैंक के थ्रू आते हैं मोबाल नोटिफिकेशन वो आप सब्सक्राइब करके रखें हां उस सर्जेस रहे था यहली सर्जेस लाइक 30 रूपीज 40 रूपीज 50 रूपीज उससे कोई फरेक नहीं पढ़ने वाल है आप सब्सक्राइब करके रखें ताकि कहीं पर भी आपका क्रेडित हो रहा है बैलन्स कोई भी आइमांट क्रेडित हो रहा है तो safe है means you will get the notification आपको notification मिल जाएगा कि मेरा इतना क्रेडित हो गया अगर मिकाल रहे हो तो अधर भी notification आजाएगा कि आपका एकाउंट से इतना withdraw हो चुका है दुसरा जो point है वो आप हमेंसा यह ख्याल रखना है कि जैसे कि हम लोग website में जाते हैं website में जाने के समय पे क्या होता है हार एक website https से सुरू होता है कोई-कोई website में एस रहता है कोई-कोई में नहीं रहता है http रहता है किसमें रहता है http s so उसका ख्याल रखना है अगर s है तो बहुत secure है उसको आप बे जिजक वो यूज कर सकते हो लेकिन जो http है सिर्फ उसमें थोड़ा ख्याल रखना है कि वो आपके खुटके रिक्स में आप कर रहे हो जो भी कर रहे हो तो वो एक point है तो उसका और जुसरा जो पॉइंट है वो हमेंसा official जो website हो या official bank का apps हो उससे ही आप सिर्माल कीजिए कोई को थर्ट पर्टी अप भी है जैसे की बीम हो पेपल हो बगरा बगरा वो भी बहुत safe है मैं थोड़ी दियर में वो भी बोल लूगा कि कौंसा कौंसा आप आप सिर्माल कर सेके हो एक्सलि नहीं है यूज करने के लिए तो वह एक पॉइंट है तो आप पहले वह पॉइंट सब नेट बेंकिंग के लिए ख्याल रख लेजएगा तो वह एक सीज है और कभी कभी हम लोग क्या करते है कि e-commerce website में जाकर हम लोग को shopping बगरा करते है कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई- सेस्ट एफ ग्रहिकन समय भी थेजएगा कोई-कोई-कोई-कोई website समय भी थेजा एगा だから को उसके ठीए मams जाहिए जो जो ट्रस्ट एट website है उसमें जाएए बहुत सेफ है किरश नेट वेक भी टिस से नीज cents हम लोग बात करते है कि कोबसे अपग इस्तमाल कर सकते है बेंक, बेंकिंग अफिसल वाला, वो तो सेफ है ही, जैसे कि SBI का हो, SBI का यहोनों हो, SBI मोबाइल बेंकिंग हो, SBI Net Banking का जो वेजसाइट है, HD Apps से क्या भी है, खुट का जो बेंकिंग एप वो है, ICIC का भी है, हर एक बेंक का आसकल तो है, तो उसके दरने की जरुवरत नहीं है, गोगल प्लेस्ट्रों में जाके आप डाल्ट्रों कर सकते हो, तो वही एक सीज है, आपको ख्याल रखना है कि कौन से-कौन साइप आप लो वाला होने, Bheem, जो Bheem है, वो made in India है, बहुत सिक्यूर भी है, मैंने बहुत दिनों से यूज कर रहा हूं और मुझे experience है कि अभी तक मेरे लिए कोई भी प्रॉब्लेम नहीं हो, अभी तक मैं डवा कर सकता हूं उसके बारे में, कि Bheem जो है, वो निरली 3-4 step verification करते है, कोई नाम किसी का डाल रहे हो, अकाउंट किसी का डाल रहे हो, तो वो transfer बिलकुल नहीं होगा, क्योंकि data match नहीं करेगा, तो उसकी related होता है, अभी में कुस points भी है, जिसे कि आप mobile, जो amount डालते हो mobile में, जैसे कि आशकल unlimited pack डालते हो, जो भी है, आपको cashback डेते हैं, यह 5% cashback है, या mobile का bill हो, वो pay करने के सर्माए, या DTS का bill हो, इस TV, Tata Sky, जो भी हो, उसमें भी cashback मेलता है, और बाकी bills दो दे ही सकते हो, electricity bill, जो है, इस अच्छा है, और next जो है PayPal, PayPal भी बहुत अच्छा है, उससे भी आप लोग उसकर सेक्टिव बहुत सारे website में आपको offers भी मिलता है, की PayPal से pay करो, 2% off मिलेगा, सभी में मिलता है, वी में मिलता है, PayPal में मिलता है, तो ऐससा सीज़र रहता है, next जो है, G Pay, मतलब Google Pay, वो भी एक बह PayPal करने के लिए, next जो फोन पे है, वो फोन पे आभी आप इस्तमाल कर सकते, वो बहुत सेफ है, वो भी इस्तमाल कर सकते हूं, मुझे बहुत न्यूस सुनने को मिलता है, की किसी का पेसा इतना पेसा विड्रोग कर लिया गया है, उससा सीज़र हो रहा है, तो आपको क्या ख् पर वार्सकल बहुत पेसा किसी ने उज्डो कर रहा है, फ्रॉट हो रहा है, बैंक अंग अर्ले तो उसमें आपको ये ख्याल रतना है कि कभी भी आपका जो पीन है वो शेयर नहीं करना है, बिल्कुल नहीं है, किसी के साथ शेयर मत किजेए, वो आपके लिए है, वो किसी और के लिए नहीं है, that's only for you, so, पीन है, वो कभी सेयर मत किजेगा, हाँ, पैंक वाले कुस्ट है कि एट्यम कर्ट का नंबर बोलो, you can say that, वो 16 डिजी नंबर आप बहुत सकते हो, लेकिन जो आपका CV है, CV नंबर, back sector CV नंबर है, कभी कभी, वो सेयर करने से भी problem से होजाते है, तो next, जो है, पीन तुप इलकुल सेयर मत किजेगा, एक बार आपने पीन सेयर कर दिया, मतलब पूरा आपका एकाउंट का access ही उसको दे दिया, और अटरेटी पूरा उसको दे दिया, तो यही एक सीज़े रहता है, so be safe, net banking के related हो, या mobile banking के related हो, बिलकुल लापरबा मत किजिएगा, बहुत safe से इस्तमाद किजिए उसको, यह जो point से उसको आप ख्याल में रखके थोड़ा देखिएगा, so मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत-बहुत-बहुत सुक्रिया, मैं एक नया creator हू यूट्यूब का सो, आपका जो like है, share है, comment है, subscribe भी जो करेंगे आप लोग, बहुत मेरे लिए, एक हार एक like हार एक subscribe मेरे लिए बहुत important है, please, please, please do like, comment, subscribe my channel, ऐसी ही आपके पास निया ने वीडियो से लेके राधे रहेंगे, अगर मेरे वीडियो को अच्छा लगा, तो share भ अगर मेरे आप साहते हो कि मैं कोई भी topic पर वीडियो बनाऊ, please, वो topic मुझे comment session में जरूर बोलिये, मैं obviously वो topic पर कोई वीडियो बनाऊगा, process जो कौन से, सब कुछ बोलूँगा, so, till then, take care, bye bye, jahin, and please, don't forget to subscribe, like and comment my channel, thank you.